कॉरोनावायरस का संक्रमन देश में तेजी से बढ़ रहा है और इस महमारी के दौर में केंद्री की भाजपा सरकार नीट जेई की परिक्षाओं के चलते सैंक्रों छात्रों की जान जोखिम में डाल रही है देश भर में लाखों छात्र नीट जेई टालने की मांग कर रहे हैं लेकिन मोधी सरकार परिक्षा कराने पर अड़ी हुई है कोरोना महमारी और कई राज्यों में बाड के प्रकोप के बीच परिक्षा लेने के फैसले पर छात्रों ने चिंता जताई उन्होंने सरकार से मांग की कि इस महमारी के भीष्ण दौर में परिक्षाएं कुछ दिनों के लिए टाल दी जाएं लेकिन सरकार छात्रों की बात सुनने को तैयार ही नहीं इसी से नाराज होकर कई छात्र और उनके परिजन शिक्षा मंतरी रमेश बोखरियाल के इस्तिफे की मांग सोशल मीडिया पर करने लगे हैं यूवा विरोधी इस फाजपा सरकार ने पहले तो यूवा विरोजकारी के सारे रिकॉर्ड तोड दिये और अब जेई नीट की परिक्षाओं को स्थगित ना करके उनकी जान जोखिम में डाल रही है भारतिय यूवा कॉंग्रेज भारत सरकार से मांग करती है कि वो अपना फैसला बदले और परिक्षाओं को कुछ और समय के लिए डाल दे यूवापीर ही देश का भविश्य है उनके साथ खिलवाट ना करें